जेनेटिक्स का नेक्स्ट लेक्चर है Cell Division Mitosis, कोशिका विभाजन, समसूत्री विभाजन। तो सबसे पहले कोशिका की हम लोग बात करेंगे। तो कोशिका की खोज व नामकरण रॉबर्ट हुक के द्वारा सोलह में किए गए थे। रॉबर्ट हुक के द्वारा कॉर्क का अवलोकन किया गया। कॉर्क जो है वो पादपों में द्वितीयक वृद्धि के बाद बनने वाला एक मृत ऊतक है। तो इसका मतलब रॉबर्ट हुक ने मृत कोशिकाओं को देखा था और उसको कोशिका या सेला नाम दिया था। इसका जो वर्णन है वो माइक्रोग्राफिया इसकी एक बुक है जो कि रॉबर्ट हुक ने लिखी थी, उसमें हमें देखने को मिलता है। पादप कोशिका की जो खोज है वो हम लोग ये मान सकते हैं कि रॉबर्ट हुक ने की थी। क्वेश्चन देखो किस तरह से आया हुआ है। कोशिका शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा रॉबर्ट हुक ने किया था। कोशिका चक्र या सेल साइकिल की अगर अपने बात करें तो इसमें दो मुख्य प्रावस्थाएँ होती हैं, एक तो अंतरावस्था और दूसरी है एम प्रावस्था। सबसे पहले अंतरावस्था की बात करें तो इसमें कोशिका जो है उसकी वृद्धि होती है, कोशिका अपने आकार में वृद्धि करती है और विभाजन के लिए जो भी तैयारियाँ होती हैं वो इसी प्रावस्था के अंदर की जाती हैं। इंटरफेज जो है वो कोशिका चक्र की सबसे लंबी प्रावस्था होती है, बहुत ज़्यादा समय ये ले जाती है। अब इसको तीन प्रावस्थाओं के अंदर आके ये विभाजित किया गया है, जीवन प्रावस्था, एस प्रावस्था और जी टू प्रावस्था। उसके बाद एम प्रावस्था की हम लोग बात करें तो इसमें <clears throat> कोशिका जो है वो समसूत्री या अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा विभाजित हो जाती है और एम प्रावस्था जो है ये कोशिका चक्र की सबसे छोटी प्रावस्था होती है, बहुत ही कम समय में ये पूर्ण होती है। तो आप देख सकते हो इस डायग्राम के अंदर यहाँ पे जीवन प्रावस्था से जो कोशिका है उसकी वृद्धि शुरू हो जाती है। तो जीवन प्रावस्था में सबसे पहले आरएनए व प्रोटीन का निर्माण होता है, जो भी आवश्यक होते हैं आरएनए व प्रोटीन कोशिका विभाजन के लिए। उसके बाद एस प्रावस्था आती है जिसमें सबसे पहले डीएनए का प्रतिकरण होता है, जिससे गुणसूत्रों की संख्या जो है वो बढ़कर दोगुनी हो जाती है। उसके बाद हिस्टोन प्रोटीन जो है उसका निर्माण यहाँ पे होता है। हिस्टोन प्रोटीन डीएनए को स्थायित्व प्रदान करने के लिए आवश्यक होते हैं। तारक केंद्र जो है उसका द्विगुणन होता है। तारक केंद्र ही तर्कु तंतुओं के निर्माण के लिए उत्तरदायी होते हैं। तो तारक केंद्र दो हमें चाहिए होते हैं, जबकि कोई एक कोशिका में सिर्फ एक ही होता है, तो इसलिए इसका द्विगुणन आवश्यक होता है, तो वो एस प्रावस्था में होता है। उसके बाद जी टू प्रावस्था आती है, तो बची हुई शेष जो प्रोटीन्स होती हैं उनका निर्माण जी टू प्रावस्था के अंदर होता है। उसके बाद एम प्रावस्था की बात कर लेते हैं, तो इसमें कोशिका जो है वो या तो समसूत्री विभाजन के द्वारा या अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा विभाजित होती है। अगर समसूत्री विभाजन हुआ तो दो पुत्री कोशिकाएँ बन जाएँगी और अगर अर्धसूत्री विभाजन हुआ तो चार पुत्री कोशिकाओं का निर्माण यहाँ पे हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो जीवन प्रावस्था है ये कोशिका चक्र की सबसे लंबी प्रावस्था है। एस प्रावस्था जो है वो दूसरे नंबर पे सबसे लंबी प्रावस्था है कोशिका चक्र की, और जी टू जो है ये छोटी प्रावस्था है, और फिर एम जो एम जो प्रावस्था है ये सबसे छोटी प्रावस्था है।
क्वेश्चन देख सकते हो, डीएनए का संश्लेषण सूत्री विभाजन की किस अवस्था में होता है? तो एस अवस्था के अंदर होता है, तो फर्स्ट आंसर इसमें आ जाएगा। उसके बाद कोशिका चक्र पे दो नंबर की परिभाषा आपसे पूछी हुई है, तो ये आपको बता देनी है। उसके बाद समसूत्री विभाजन या Mitosis की हम लोग बात करेंगे तो Mitosis शब्द जो था ये वाल्दर फ्लेमिंग के द्वारा अठारह में दिया गया था। और इसमें होता क्या है, जो पुत्री कोशिकाएँ हैं उनमें गुणसूत्रों की जो संख्या है जनक कोशिका के बिल्कुल समान रहती है, इसीलिए इसको समसूत्री विभाजन कहा जाता है। क्वेश्चन देखो, समसूत्री कोशिका विभाजन में गुणसूत्रों की संख्या रहती है, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा समान रहती है। उसके बाद क्वेश्चन देखो, कोशिका सूत्री विभाजन की क्रिया से गुजरने के बाद पुत्री कोशिकाओं में डीएनए की मात्रा होगी, तो इसमें पैतृक कोशिकाओं के बराबर जो डीएनए की मात्रा है वो सूत्री विभाजन या समसूत्री विभाजन में होती है, तो इसमें फर्स्ट आंसर आ जाएगा। अब अगर एक कोशिका में समसूत्री विभाजन होता है तो उससे दो पुत्री कोशिकाओं का निर्माण होता है। अब अगर अपने कोशिकाओं की कुल संख्या निकालना चाहते हैं तो इसके लिए एक फॉर्मूला आता है, इसमें आ जाएगा कैपिटल एन गुणा करना है हमें दो की घात स्मॉल एन से। यहाँ पे कैपिटल एन का मतलब है प्रारंभिक कोशिकाओं की संख्या, यानी प्रारंभ में कितनी कोशिकाएँ हैं वो संख्या आ जाएगी। उसके बाद स्मॉल एन यहाँ पे आ जाएगा समसूत्री विभाजन चक्रों की संख्या, यानी कि कितनी बार समसूत्री विभाजन हो रहा है। क्वेश्चन देखो, एक पैतृक कोशिका से चौदह कोशिकाओं के बनने में छह समसूत्री विभाजन होंगे, तो गलत बात है। यहाँ पे एन जो स्मॉल एन है उसकी उसका मान आ जाएगा छः, तो दो की घात छः अगर अपने करेंगे तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा चौंसठ। तो चौंसठ कोशिकाएँ बननी चाहिए, न कि चौदह कोशिकाएँ, तो इसलिए आंसर यहाँ पे आ जाएगा फॉल्स। अब ये जो समसूत्री विभाजन है ये अगुणित कोशिकाओं में भी हो सकता है और द्विगुणित कोशिकाओं में भी हो सकता है। अगर द्विगुणित कोशिका में होता है तो दो द्विगुणित कोशिकाएँ बन जाती हैं, और अगर अगुणित कोशिका में होता है तो दो अगुणित कोशिकाओं का निर्माण हो जाता है। समसूत्री विभाजन जो है वो जीवों के अंदर जो उनकी कायिक वृद्धि होती है, उनके शरीर की कायिक वृद्धि है, उसके लिए ये उत्तरदायी होता है, जिससे जीवों के भार में वृद्धि होती है, आकार में भी वृद्धि होती है। अब ये पौधों में समसूत्री विभाजन कौन से उत्तक में देखने को मिलता है? तो विभज्योतक एक प्रकार का उत्तक है पौधों में, जिनकी कोशिकाओं में लगातार समसूत्री विभाजन चलता रहता है। अगर हम समसूत्री विभाजन का अध्ययन करना चाहते हैं तो पौधे के कौन से भाग का उपयोग हमें करना चाहिए? तो उसकी जो जड़ या मूल होती है उसका शिखाग्र हमें लेना है, यानी कि उसके मूल का या जड़ का जो शीर्ष भाग है उसको हमें लेना है। अगर हम प्रयोगशाला में अध्ययन करना चाहते हैं तो हमें कौन से पौधे से मूल शिखाग्र लेना पड़ेगा? तो हमें प्याज व मक्का जो है इनके पौध, इन पौधों से मूल शिखाग्र को लेकर समसूत्री विभाजन का अध्ययन कर सकते हैं।
सबसे पहले हम लोग बात करेंगे केंद्रक विभाजन की, यानी कि कार्योकाइनेसिस की। तो इसको चार प्रवस्थाओं के अंदर बांटा गया है। केंद्रक विभाजन में क्या होगा, एक कोशिका के अंदर जो एक केंद्रक होता है वो विभाजित होके दो केंद्रकों में परिवर्तित हो जाएगा। अब इसके अंदर चार मुख्य प्रवस्थाएं हैं, पूर्वावस्था या प्रोफेज, उसके बाद आता है मध्यावस्था या मेटाफेज, फिर आता है पश्चावस्था या एनाफेज, और लास्ट इसमें है अंत्यावस्था या टीलोफेज। सबसे पहले पूर्वावस्था या प्रोफेज की बात करें तो ये सबसे लंबी प्रवस्था है जो कि सबसे ज़्यादा समय जो है वो ये लेती है। इसमें होता क्या है, जो क्रोमेटिन होते हैं, धागेनुमा संरचनाएं होती हैं, उनमें संघनन शुरू हो जाता है और उनके संघनन से गुणसूत्र बनने लगते हैं। इसके अलावा जो तर्कु तंतु हैं उनका निर्माण यहाँ पे होता है। तर्कु तंतु चाहिए होते हैं गुणसूत्रों को पृथक करने के लिए, तो उनका जो निर्माण है वो पूर्वावस्था में हो जाता है। इसके अलावा कुछ कोशिकांग हैं, केंद्रिक झिल्ली, केंद्रिका, गोल्जी काय और जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ये विलुप्त हो जाते हैं इस प्रवस्था के अंदर। तो आप देख सकते हो डायग्राम के अंदर पूर्वावस्था या प्रोफेज यहाँ पे प्रदर्शित की हुई है। तर्कु तंतु जो है इनका निर्माण यहाँ पे शुरू हो चुका है। जो दो एस्टर्स आपको दिख रहे हैं ये तारक केंद्रों के द्वारा ही बनाए जाते हैं। तो दो तारक केंद्र हैं एक दूसरे के विपरीत ध्रुवों की तरफ जाते हुए आप लोग देख सकते हो, और साथ में जो तर्कु तंतु हैं इनका निर्माण भी यहाँ पे हो रहा है। इसके अलावा यहाँ पे देख सकते हो आप केंद्रिक झिल्ली जो है वो विलुप्त हो रही है और गोल्जी काय और ईआर जो है ये भी विलुप्त हो रहे हैं, केंद्रिका जो है ये भी विलुप्त हो रही है। इसके अलावा क्रोमेटिन के संघनन से गुणसूत्र जो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। उसके बाद मध्यावस्था या मेटाफेज की बात करें तो जो गुणसूत्र होते हैं वो कोशिका के केंद्र में आ जाते हैं, वहाँ पर मध्य रेखा पर अपने आप को व्यवस्थित कर लेते हैं और एक प्लेटनुमा संरचना बनाते हैं जिसको मेटाफेज प्लेट कहा जाता है। अगर हम गुणसूत्रों की संरचना का अध्ययन करना करना चाहते हैं तो हमें मध्यावस्था के अंदर ही करना पड़ेगा। अब देख सकते हो यहाँ पे मेटाफेज या मध्यावस्था को प्रदर्शित किया गया है। तो गुणसूत्र जो है वो कोशिका के केंद्र में आकर और एक रेखीय क्रम के अंदर व्यवस्थित हो गए हैं। इसको बोलते हैं प्लेटनुमा संरचना को बोलते हैं मेटाफेज प्लेट। इसके अलावा जो दोनों एस्टर हैं वो विपरीत ध्रुवों पर पहुंच जाते हैं और जिससे तर्कु तंतु जो है उनका निर्माण होता है। दोनों तरफ से आए हुए तर्कु तंतु जो हैं वो इन गुणसूत्रों के जो सेंट्रोमियर होते हैं उनके साथ जुड़ जाते हैं। उसके बाद पश्चावस्था या एनाफेज की बात कर लेते हैं तो ये आ, सबसे छोटी प्रवस्था होती है केंद्रक विभाजन की और इसमें होता क्या है, जो गुणसूत्रों के सेंट्रोमियर हैं वो लंबवत विभाजित हो जाते हैं और लंबवत विभाजित होने की वजह से प्रत्येक गुणसूत्र के जो दोनों क्रोमेटिड्स हैं वो एक दूसरे से पृथक हो जाते हैं। उसके पश्चात जो दोनों ध्रुवों से आए हुए तर्कु तंतु हैं उनमें सिकुड़न शुरू हो जाती है, वो सिकुड़ने लगते हैं, जिससे क्या होगा, जो क्रोमेटिड्स हैं वो मध्य रेखा से दूर होने लगते हैं और विपरीत ध्रुवों की ओर गमन करने लगते हैं, विपरीत ध्रुवों में ध्रुवों की ओर जाने लगते हैं। अगर हम गुणसूत्रों की आकृति का अध्ययन करना चाहते हैं तो हमें एनाफेज या पश्चावस्था में ही करना होगा।
तो आप देख सकते हो यहाँ पे एनाफेज या पश्चावस्था जो है वो प्रदर्शित की हुई है। यहाँ पे जो दोनों के दोनों क्रोमेटिड हैं वो एक दूसरे से पृथक हो चुके हैं। क्यों? क्योंकि जो सेंट्रोमियर था उसमें स्प्लिटिंग हुई है, विपाटन हुआ है लंबवत, और जिसकी वजह से दोनों के दोनों जो क्रोमेटिड हैं वो पृथक हो चुके हैं। उसके बाद तर्कु तंतु जो हैं उनमें सिकुड़न होती है, वो सिकुड़ते हैं और तर्कु तंतुओं के सिकुड़ने से जो क्रोमेटिड हैं वो दोनों के दोनों विपरीत ध्रुवों की ओर गति करना शुरू कर देते हैं। क्वेश्चन देखो किस तरह से आया हुआ है। दो सिस्टर क्रोमेटिड का दो डॉटर क्रोमोसोम्स में अलगाव होता है, तो कौन सी प्रावस्था में होता है? तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा एनाफेज में होता है, तो थर्ड आंसर इसमें आ जाएगा। उसके बाद अंत्यावस्था या टीलोफेज की बात करें तो इसमें गुणसूत्र जो है वो विपरीत ध्रुवों पर पहुँच जाते हैं और वहाँ पर जाकर ये समूह बना लेते हैं और फिर इनमें विसंघनन शुरू हो जाता है और इनके विसंघनन से जो क्रोमेटिन तंतु हैं धागेनुमा वो फिर से बन जाते हैं। क्रोमेटिन तंतुओं के चारों ओर जो है वो केंद्रक झिल्ली का निर्माण हो जाता है, जिस, जिसके फलस्वरूप दो पुत्री केंद्रक जो है उनका निर्माण यहाँ पे हो जाता है। इसके अलावा जो केंद्रिका गोल्जिकाय व ईआर जो थे वो विलुप्त हुए थे पूर्वावस्था के अंदर, वो अंत्यावस्था के अंदर उनका पुनर्निर्माण जो है वो हो जाता है, तो वो वापस इनका निर्माण यहाँ पे हो जाएगा। देख सकते हो आप टीलोफेज या अंत्यावस्था को यहाँ पे प्रदर्शित किया हुआ है। तो दोनों ध्रुवों की तरफ दो केंद्रक जो है वो बन चुके हैं, केंद्रक झिल्ली बनने की वजह से, जिनके अंदर क्रोमेटिन तंतु जो है वो विसंघनन की वजह से बन रहे हैं, बन चुके हैं। इसके अलावा केंद्रिका जो है वो दोनों केंद्रकों के अंदर देख सकते हो आप, और दोनों तरफ ईआर और गोल्जी काय जो है उनका निर्माण भी हो चुका है। क्वेश्चन देखो किस तरह से आया हुआ है, केंद्रिका किस अवस्था में लुप्त हो जाती है? तो केंद्रिका जो है वो लुप्त हो जाती है रीअपियर, यहाँ पे रीअपियर का मतलब होता है वापस आ जाती है। तो केंद्रिका जो है वो टीलोफेज में, टीलोफेज प्रावस्था के अंदर वापस आ जाती है, तो उसमें फोर्थ आंसर आ जाएगा। उसके बाद कोशिका द्रव्य विभाजन या साइटोकाइनेसिस की अगर अपने बात करें तो कोशिका द्रव्य का जब विभाजन होता है तो उससे दो पुत्री कोशिकाएँ बनती हैं। तो एक कोशिका का अगर कोशिका द्रव्य विभाजन हो रहा है तो दो पुत्री कोशिकाएँ उसमें बन जाएँगी। इसकी जो शुरुआत है वो अंत्यावस्था में ही हो जाती है, टीलोफेज के अंदर ही इसका प्रारंभ जो है वो हो जाता है। अब दो विधियों के द्वारा जो कोशिका द्रव्य का विभाजन है वो हो सकता है। एक तो है कोशिका दरार विधि यानी सेल फरो मेथड, और दूसरा है कोशिका पट्ट विधि यानी कि सेल प्लेट मेथड। अब क्वेश्चन देखो किस तरह से आया हुआ है, कोशिका द्रव्य के विभाजन और दो पुत्री कोशिकाओं के बनने को सूत्री विभाजन कहते हैं। बिल्कुल गलत बात है। कोशिका द्रव्य के विभाजन और दो पुत्री कोशिकाओं के बनने को हम लोग बोलते हैं कोशिका द्रव्य विभाजन। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा फॉल्स। उस, उसके बाद सबसे पहले हम लोग देखेंगे कोशिका दरार विधि या सेल फरो मेथड। तो ये हमें जंतु कोशिकाओं के अंदर देखने को मिलती है। जब जंतु कोशिकाएँ समसूत्री विभाजन करती हैं तो उसमें कोशिका द्रव्य का विभाजन इस विधि से होता है। तो इसमें होता क्या है, कोशिका के बिल्कुल मध्य में दोनों तरफ से विदलन दरार जो है वो हमें दिखाई देती है। धीरे धीरे ये जो विदलन दरार है वो गहरी होती जाती है और अंततः जो है ये दोनों की दोनों कोशिकाओं को अलग अलग कर देती है।
उसके बाद कोशिका पट विधि यानी कि सेल प्लेट मेथड की बात करें तो ये हमें पादप कोशिकाओं के अंदर देखने को मिलती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि पादप कोशिकाओं के अंदर कोशिका भित्ति पाई जाती है, इसी वजह से अलग विधि जो है वो कोशिका द्रव्य विभाजन के लिए यहाँ पर होती है। तो इसमें होता क्या है, गोल्जी काय जो है वो वेसिकल्स का निर्माण करता है और ये वेसिकल्स कोशिका के मध्य में जाकर मध्य रेखा पर एकत्रित होते जाते हैं और बाहर की तरफ वृद्धि करना शुरू कर देते हैं दोनों दिशाओं के अंदर और एक पार्श्व भित्ति से जाकर ये मिल जाते हैं। अब ये जो वेसिकल्स हैं ये एक दूसरे के साथ इनका संलयन होता है, युग्मन होता है और एक प्लेट नुमा संरचना बन जाती है जिसको कोशिका प्लेट कहा जाता है। अब इसको कोश, इस कोशिका प्लेट को फ्रेग्मोप्लास्ट भी नाम दिया जाता है। अब ये जो फ्रेग्मोप्लास्ट देखने को मिलता है वो हमें लेट टीलोफेज अवस्था के अंदर देखने को मिलता है और ये जो प्लेट है वो दो पुत्री कोशिकाओं को एक दूसरे से पृथक कर देती है। इस डायग्राम के अंदर आप देख सकते हो यहाँ पे गोल्जी काय जो है, दोनों तरफ के जो गोल्जी काय हैं उनसे वेसिकल्स का निर्माण होता है। ये वेसिकल्स कोशिका के केंद्र में आ जाती हैं और केंद्र में आने के बाद ये दोनों ओर वृद्धि करती हैं और फाइनली एक प्लेट नुमा संरचना का निर्माण कर देती हैं। इनके संलयन से या फ्यूजन से प्लेट नुमा संरचना बनती है जिसको कोशिका प्लेट कहा जाता है। क्वेश्चन देखो, फ्रेग्मोप्लास्ट पश्चावस्था में प्रकट होता है। बिल्कुल गलत बात है, जो फ्रेग्मोप्लास्ट है वो अंत्यावस्था में प्रकट होता है, तो इसमें आंसर आ जाएगा फॉल्स। उसके बाद फिर ये जो कोशिका प्लेट है वो मिडल लैमेला का निर्माण कर देती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये मिडल लैमेला बन चुका है और मिडल लैमेला किसका बना होता है, कैल्शियम या मैग्नीशियम पैक्टेट का बना होता है। इसके दोनों तरफ कोशिका भित्ति जो है वो बन जाती है। तो इस तरह से दो पादप कोशिकाएं जो हैं वो एक दूसरे से पृथक हो जाती हैं। कुछ जीव ऐसे होते हैं जिनमें केंद्रक विभाजन तो हो जाता है लेकिन उसके पश्चात कोशिका द्रव्य का विभाजन नहीं होता है। ऐसी स्थिति के अंदर बहुकेंद्र की अवस्था जो है वो विकसित हो जाती है। अब जंतुओं में इसको अलग नाम दिया जाता है और पादपों में इसको अलग नाम दिया जाता है। जंतुओं में इसको बोलते हैं सिंसाइशियम, जबकि पादपों में इसको बोलते हैं सिनोसाइटिक कंडीशन। उदाहरण के लिए अगर अपने बात करें तो जो निमेटोड्स हैं उनकी जो अधिचर्म है वो बहुकेंद्रकीय होती है और वहाँ पे इसको हम लोग बोलेंगे सिंसाइशियम। जबकि नारियल की अगर अपने बात करें तो नारियल के अंदर जो द्रव भ्रूणपोष होता है उसमें बहुकेंद्र की अवस्था पाई जाती है जिसको हम लोग बोलते हैं सिनोसाइटिक कंडीशन।